Hello everyone, welcome to Anjana Aasi kitchen. आज हम बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं, तो चलिए इसे बना लेते हैं।
तो आज हम प्लम केक की रेसिपी लेके आए हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है और बहुत हेल्दी है। इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट पड़े होते हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। रेसिपी शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है, यदि ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करिए और लाइक करिए। तो चलिए इसे बना लेते हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है। एक बार इसे बनाकर अपने अनुभव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइए ये ये केक कैसा लगा आपको। तो ये देखिए हमने एक बोल ले लिया है। अब इस बोल में हम जितने भी ड्राई फ्रूट्स काट के रखे हैं वो डालेंगे। तो ये हमने तीन टेबल स्पून काजू लिया है, दो टेबल स्पून बादाम लिया है, तीन टेबल स्पून ब्लूबेरी लिया है और तीन टेबल स्पून किशमिश लिया है, दो टेबल स्पून कीवी लिया है और दो टेबल स्पून टूटी फ्रूटी लिया है और तीन टेबल स्पून ब्लैकबेरी लिया है और पम्पकिन सीड लिया है तीन टेबल स्पून। इसे भी हम डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा होता है। यदि आपको ना पसंद हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। एक कप ऑरेंज जूस में हमने इसे सोक कर दिया। ये हमने फ्रेश जूस लिया है। इन दिनों जूस बहुत अच्छा मिल रहा है। तो अब हम इसे चीनी को कैरमलाइज़ कर लेते हैं। हमने ढक के रख दिया उसे पाँच छः घंटे के लिए सोख होने के लिए और अब हम चीनी कैरमलाइज़ कर लेते हैं। हमने एक बोल चीनी को पैन में डाल के स्लो फ्लेम पे इसे हमें धीरे धीरे स्टर करते जाना है। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा और चीनी मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें पानी डालेंगे। तो काफ़ी हद तक ये मेल्ट हो चुका है। अभी ये और मेल्ट होगा। तो ये देखिए इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है और ये मेल्ट भी होता जा रहा है। इसी तरह से इसका कलर देखिए लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इस स्टेज पर पानी डालेंगे। गैस बंद करके पानी डालिए, नहीं तो छींटे पड़ेंगे। गैस बंद करके डालने से छींटे नहीं पड़ते हैं और ये आसानी से मेल्ट भी हो जाता है। अब हम गैस ऑन करके इसका सिरप बना लेंगे। एक बॉयल आने तक हमें इसे पकाना है ताकि चीनी सारी मेल्ट हो जाए। अब इधर हम केक बेक करने के लिए कढ़ाई को प्रीहीट करते हैं। हमने आधा के जी नमक डाल दिया और एक इस पर जाली रख दिया। उसी जाली पर हम केक को बेक करेंगे। तो चलिए अब हम दालचीनी लौंग इलायची है, इसे इसको हम पीस करके इसका पाउडर बना लेते हैं, क्योंकि केक में हमें इसे यूज़ करना है। तब हमने एक बोल लिया, वन फोर्थ कप इसमें हमने दूध डाल दिया और वन फोर्थ कप इसमें रिफाइंड ऑयल या कोई भी कुकिंग ऑयल जो आपको पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। और जो हमने सोक करके ड्राई फ्रूट रखा था वो अब डाल देंगे। और इसमें अब हम ऑल पर्पज़ फ्लोर इसमें सीव करेंगे। तो हमने डेढ़ कप लिया है ऑल पर्पज़ फ्लोर और इसमें डेढ़ चम्मच हमने डाला है बेकिंग पाउडर।
डेढ़ स्पून हमको डालना है इसमें, एक स्पून और हाफ़ स्पून। बस डेढ़ स्पून हमने बेकिंग पाउडर डाल दिया। अब हाफ़ स्पून हमने इसमें डाल दिया खाने वाला सोडा। अब इसे हम सीव कर लेंगे अच्छे से, अच्छे से छन जाएगा, फिर हम इसे मिक्स करेंगे। अब देखिए इसमें हमने एक स्पून वनीला एसेंस डाल दिया, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। और जो हमने कैरमलाइज़ करके चीनी डाला है उससे भी टेस्ट इसका बहुत अच्छा होता है। अब देखिए जो दालचीनी लौंग इलायची हमने पीसा था उसका पाउडर एक छोटा सा स्पून टी स्पून डाल दिया और एक टेबल स्पून हमने सौंठ पाउडर डाल दिया। अब इसे सबको हम मिक्स कर लेंगे। ये हमने जो शुगर सिरप बनाया था चीनी कैरमलाइज़ करके वो अब डाल दिए। अब इसे धीरे धीरे मिक्स करेंगे और हमें बैटर को, बैटर की थिकनेस को बैलेंस करना होगा तो हम इसमें मिल्क डालेंगे। हाफ़ कप हमने इसमें मिल्क पाउडर डाल दिया। मिल्क पाउडर का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। और दो पिंच इसमें नमक डाल दिए। कोई भी मीठी चीज़ में दो पिंच आप डाल देंगे नमक तो उसका टेस्ट और बढ़ जाता है। अब बैटर की थिकनेस को बैलेंस करने के लिए हमने तीन टेबल स्पून इसमें मिल्क डाल दिया और इसे इस तरह से कट एंड फोल्ड मेथड से हमें इसे मिक्स करना है। बहुत जल्दी जल्दी नहीं मिक्स करना है, नहीं तो हमारा केक नहीं फूलेगा। इसको हमको कट एंड फोल्ड मेथड से ही मिक्स करना है। इस तरह से जब तक केक हमारा मिक्स हो गया है, अब हम केक टिन में ऑयल ग्रीस कर लेते हैं और पाँच मिनट पेपर लगा लेते हैं। तो अब हम इसमें एक पाँच मिनट पेपर लगा लेंगे, उस पर भी ऑयल ग्रीस कर लेंगे और इस तरह से ग्रीस करके इसमें केक बेक करेंगे तो हमारा केक बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून विनेगर वाइट वाला। इससे केक बहुत स्पॉन्जी बनता है। अगर विनेगर नहीं हो तो आप नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। ऑप्शन में आप नींबू का जूस डाल सकते हैं। अब हमने मिक्स करके इसे बेक करने के लिए डाल दिया केक टिन में। अब केक टिन को हम बेकिंग डिश में रख के जो हम कढ़ाई तैयार किए हैं उसमें रख के कम से कम 40 मिनट के बाद ही हम खोल के देखेंगे ये बेक हुआ है कि नहीं। और ड्राई फ्रूट्स से हम इसे गार्निश करके बेक करने के लिए रख देना है। अभी जब केक फूलेगा तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स अंदर चले जाएँगे, फिर हम ऊपर से थोड़े ड्राई फ्रूट्स लगाएंगे। इसे हम थाली से ढक के रख देंगे। 40 मिनट के बाद चेक करेंगे कितना ये पका है। अब काफ़ी हद तक हमारा केक फूल चुका है, लेकिन सारे ड्राई फ्रूट्स अंदर जा चुके हैं। अब हम इसमें ऊपर से फिर से ड्राई फ्रूट लगा देंगे ताकि ये देखने में सुंदर लगे। और अब इसे हम 10 मिनट के लिए और बेक कर लेंगे। 10 मिनट के बाद फिर हम काट के इसे आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये पचपन मिनट लगा केक बनने में। ये हमने देखिए एक स्टिक डाल के देखा, इसमें नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब हमारा केक बन के तैयार हो गया है। अब इसे हम 20 मिनट ठंडा करेंगे। ठंडा करके फिर इसे हम डीमोल्ड करेंगे। गर्म में बिल्कुल ना डीमोल्ड करें, नहीं तो आपका केक टूट सकता है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो बहुत ही अच्छे से ये निकल आएगा।
तो बीस मिनट हो गया है, अब हम केक को डिमोल्ड कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये केक डिमोल्ड हो गया है। अब इसे हम काट के दिखाते हैं। काटने से ही आपको पता चल जाएगा कितना स्पॉन्जी है, कितना बढ़िया है। ये केक इतना अच्छा है कि इसे बच्चे बड़े सब बहुत पसंद से खाते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट लग रहा है काटने से। काटने से ही आपको पता चल जाएगा कितना सॉफ्ट है। तो इस तरह से ये केक हमारा बन के तैयार हो गया है और कितना स्पॉन्जी बना है। देखिए बहुत ही अच्छा केक बना है। इसे आप किसी भी शेप में काट के सर्व कर सकते हैं। यदि ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिए और अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि हमारे नए वीडियोस और नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।